हेलो डियर फ्रेंड्स, आज के इस लेक्चर में मैं आपसे एक क्वेश्चन डिस्कस करने वाला हूं। अब इसमें आपकी स्ट्रेटेजी ये चेक कीजिए कि इस क्वेश्चन को पहले स्क्रीन को रोककर आप फ्रीज करके देख लीजिए ये क्वेश्चन आपको कैसा फील हो रहा है। इफ यू फील कि ये क्वेश्चन आपसे फटाफट पूरा बन जाएगा तो बिल्कुल इस वीडियो को मत देखिए और पूरा बना के वीडियो को लास्ट में या इसके कमेंट में जाके देखिए सोल्यूशन क्या है। अगर आपको लगता है कि कुछ पॉइंट्स में डाउट है, आपको डिस्कशन की जरूरत है, तो मैं थोड़ी देर में आपको पूरे क्वेश्चन को डिस्कस कर लूंगा और डिस्कशन के बाद अगर आपको लगता है कि हाँ भाई क्वेश्चन अब मेरे से बन जाएगा तो भी आप इसको वीडियो को रोककर आप इसको बनाइए और उसके बाद भी कॉन्फिडेंस नहीं आता तो मेरे साथ साथ बनाइए। ऐसे कुछ क्वेश्चन मेरे साथ लगाएंगे तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा। तो चलिए विदाउट एनी डिले क्वेश्चन मैं डिस्कस करना शुरू करता हूँ। ये देखिए, ये क्वेश्चन जो दिख रहा है आपको, Mister X carries his own business and analysis of trading and profit and loss account on thirty first March twenty three, मतलब बाईस तेईस इसका प्रीवियस ईयर है। Reveal the following information, the net profit was eleven lakh twenty thousand. अब देखिए इस क्वेश्चन की स्टाइल बड़ी बड़ी अलग है। जब बिजनेस ओरिएंटेड क्वेश्चन आता है तो उसमें तो आपको profit and loss account proper बनाकर देता है। यहाँ पर एक स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन है, तो कोई दिक्कत नहीं है। नेट प्रॉफिट आपको दे दिया है। अब नीचे वाले पॉइंट एडिशनल इन्फॉर्मेशन से क्या चीज़ ऐड करनी है, लेस करनी है, वो हमको डिसीजन लेना है। तो देखिए, the following income were credited to profit and loss account. नीचे तीन इनकम दिख रही है जो प्रॉफिट एंड लॉस में क्रेडिट है, मतलब ऊपर वाले प्रॉफिट में जुड़ी हुई है और ये डिटेल दी है। तो हमको देखना है कि हाँ भाई पीजीबीपी हेड में चार्जेबल है या नहीं है। Income from UTI, income from UTI का मतलब आपने यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया की यूनिट्स परचेस किए और उसमें आपको डिविडेंड मिला है, तो नेचुरली ये जो डिविडेंड है ये dividend income from other sources में चार्जेबल होता है, तो यहाँ से तो हटाना पड़ेगा हमको, ठीक है। और यहाँ पर एक वर्ड लिखा है ग्रॉस। ग्रॉस का मतलब ये हुआ कि इसमें टीडीएस जो डिडक्टेबल है डिडक्ट नहीं हुआ है। क्लियर कर लीजिए, जब भी हम टोटल इनकम निकालते हैं, किसी भी हेड में इनकम निकालते हैं, तो टीडीएस काटने के बाद नेट इनकम नहीं जोड़ते, उसमें हम ग्रॉस इनकम जोड़ते हैं। और फाइनली जब टोटल इनकम आ जाती है, फिर जब हम टैक्स निकाल लेते हैं और जितना हमारा टीडीएस कट चुका है वो बाद में टैक्स की अमाउंट में क्लेम करते हैं। इसलिए the concept is we always take gross income without deducting TDS. कभी अगर टीडीएस काटने के बाद की अमाउंट दी हुई है आपको आफ्टर टीडीएस, तो टीडीएस के बिफोर की अमाउंट आपको रिकैलकुलेट करनी पड़ेगी ग्रॉस अप करके टीडीएस के रेट से। इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर, अगेन ये भी ग्रॉस अमाउंट है, लेकिन कहाँ जाएगी, अदर सोर्सेज में, यहां से हट जाएगी। विनिंग फ्रॉम हॉर्स रेसेस, मतलब तीनों इनकम आपकी जाने वाली है इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में। नाउ अगले पॉइंट पे मूव करते हैं। It was found that some stock were omitted, कुछ स्टॉक ओमिट हो गया, छूट गया, to be included in both the opening and closing stock. Opening stock में भी छूट गया, क्लोजिंग स्टॉक में भी छूट गया।
The value of which were opening stock 8000 है और क्लोजिंग स्टॉक 12000 है। अब आप खुद सोचिए, अगर ओपनिंग स्टॉक में 8000 रुपये छूट गया है लिखने से, ओमिट हो गया है, तो 8000 रुपये अगर कम है ओपनिंग स्टॉक तो नेट, नेट प्रॉफिट आपका क्या हो गया होगा, बढ़ गया होगा। तो यहाँ से नेट प्रॉफिट को 8000 रुपये से क्या करना पड़ेगा, ऊपर को लेस करना पड़ेगा। और क्लोजिंग स्टॉक 12000 रुपये छूट गया है तो अगर 12000 रुपये छूट गया तो नेट प्रॉफिट आपका जो है कम शो कर रहा है, तो यहाँ पर आपको ऐड करना पड़ेगा। इसके बारे में सोचिएगा, डिस्कस कीजिएगा। नेक्स्ट अगले पॉइंट पर आते हैं। 1 lakh was debited to profit and loss account, 1 lakh रुपए डेबिट हुआ है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, being contribution to the university approved and notified under section 35(1)(2। Section 35 क्या है? Section 35 scientific research, scientific research, अ, के एक्सपेंस के बारे में। तो साइंटिफिक रिसर्च का एक्सपेंस यदि आप खुद करते हैं, कैपिटल एक्सपेंडिचर, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, या फिर अप्रूव्ड इंस्टीट्यूशन को आप डोनेट करते हो तो उस केस में भी एक अलाउ होता है। तो 1 लाख रुपीस जो डेबिट हुआ है वो बिल्कुल हमारे लिए अलाउेबल है, तो इसका कोई ट्रीटमेंट नहीं होगा। नेक्स्ट है salary includes 20,000 paid to his brother, मतलब यहाँ मिस्टर वाई जो एसएससी है ऊपर दिख रहा होगा आपको, उसके ब्रदर को पेमेंट हुआ जो कि एक स्पेसिफाइड पर्सन है, रिलेटिव है, which is unreasonable to the extent 2500। मैं आपको सेक्शन बताता हूँ जिसे आपको रेफरेंस मिलेगा, हालाँकि एग्जाम में सेक्शन आप नहीं भी लिखेंगे चलेगा। सेक्शन फोर्टी ए टू में साफ लिखा है कि अगर आप स्पेसिफाइड पर्सन और रिलेटिव को अनरीजनेबल अमाउंट पेमेंट करते हो, जो कि यहाँ पर 2500 रुपये है, तो ये डिसअलाउ हो जाएगा, तो हमारे 2500 रुपये एड बैक हो जाएगा। Now the next is advertisement expenses includes 15 gift packets. Advertisement में 15 गिफ्ट पैकेट शामिल है ड्राई फ्रूट्स के, कॉस्टिंग 1000 पर पैकेट, इसका मतलब 15,000 रुपये शामिल है, प्रेजेंटेड टू इंपॉर्टेंट कस्टमर। अब देखिए एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंडिचर बिजनेस में एक अलाउेबल एक्सपेंडिचर है, तो अगर इसमें अगर अपने इंपॉर्टेंट कस्टमर को हम कोई गिफ्ट दे रहे हैं तो वो भी एक बिजनेस एक्सपेंडिचर माना जाता है, तो ये भी अलाउेबल है, तो इसका कोई ट्रीटमेंट नहीं होगा। आप अपने कस्टमर को कोई गिफ्ट देते हैं, उसके लिए खर्च करते हैं, इससे आपका बिजनेस ग्रो होता है, तो it will be a business expenditure. अगर मैं इसे सेक्शन की बात करेंगे, सर ये कौन से सेक्शन में अलाउ होता है, तो इसका सेक्शन 37 है, क्योंकि सेक्शन 30 से लेकर 36 तक पीजीपीपी में जो भी एक्सपेंस है वो स्पेसिफाइड है, और जो उसके अलावा कोई भी ऐसे एक्सपेंडिचर जो वहां पर स्पेसिफाइड नहीं दिए हैं तो it will be allowed by section 37। और 37 में क्लियर कट बोला गया है कि कोई भी रेवेन्यू नेचर का एक्सपेंडिचर जो 30 से 36 में नहीं दिया है, बिजनेस के लिए किया जा रहा है, रिकरिंग नेचर का है, वो बिल्कुल अलाउ हो जाएगा। अगले पॉइंट पर हम जाते हैं तो यहाँ पर दिख रहा है total expense on car was 78,000। Car, car business में यूज हो रही होगी अगर, तो कार का एक 78,000 बिजनेस एक्सपेंडिचर है, लेकिन आगे लिखा है car was use both for business and personal purpose, and साफ लिखा है 3/4 is for business purpose, मतलब 1/4 पर्सनल पर्पस से यूज हो रही है, तो 78,000 का 1/4 डिवाइड बाई 4 करके वो आपको वापस से प्रॉफिट में ऐड करना है। Miscellaneous expense include 30,000 paid to A and company. A and company को पेमेंट क्या है, काय का पेमेंट है देखो, Goods transport operator in cash, cash में पेमेंट कर दिया, जबकि आपको मालूम है नॉर्मली एक दिन में, जैसे यहाँ पर इकतीस एक तेईस, थर्टी फर्स्ट जनवरी ट्वेंटी थ्री को भी इसने पेमेंट किया है, तो अगर थर्टी फर्स्ट जनवरी को एक दिन में पेमेंट किया तो नॉर्मली कैश की जो लिमिट है वो दस हज़ार रुपये है। दस हज़ार या दस हज़ार से ज़्यादा अगर आप कैश पेमेंट एक पर्सन को करते हैं तो वो डिसअलाउ हो जाता है सेक्शन फोर्टी ए थ्री के अंतर्गत। लेकिन यहाँ पर पेमेंट किया जा रहा है ट्रांसपोर्ट ऑपरेटर को, तो सेक्शन फोर्टी कैपिटल ए थ्री में साफ लिखा है कि ट्रांसपोर्टर्स को अगर आप पेमेंट करते हो तो उसमें थर्टी फाइव थाउजेंड तक का आप पेमेंट कर सकते हो, तो यहाँ पर इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो ये पॉइंट एट का भी कोई ट्रीटमेंट नहीं होगा। Now the next point is the now the next point is depreciation debited to books fifty five thousand. Books में फिफ्टी फाइव थाउजेंड डेप्रिसिएशन है, जबकि depreciation allowed as per income tax rule nineteen sixty two is fifty thousand. तो आपको कुछ नहीं करना है, फिफ्टी फाइव थाउजेंड को एड बैक करना है, ठीक है, और इनकम टैक्स के डेप्रिसिएशन को माइनस करके। और देखिए कई लोग इसको नेट इफेक्ट भी दिखा सकते हैं, but it will be better presentation कि आप बुक्स के डेप्रिसिएशन को एड बैक करके दिखाइए और, अ, उसमें ये लिखिए कि depreciation as per books of account is add back and depreciation as per income tax is less. उसके बाद ड्राइंग के बारे में लिखा हुआ है दस हज़ार रुपये है, तो दस हज़ार रुपये के ड्राइंग जो है वो कोई बिजनेस एक्सपेंडिचर नहीं है, तो इसका भी कोई ट्रीटमेंट नहीं होगा, कुछ भी नहीं करना है इसका। एंड इन्वेस्टमेंट एनएससी पे जो इन्वेस्टमेंट हुआ है, ये हमारा एक इन्वेस्टमेंट है, इसके संबंध में सेक्शन एट्टी सी में हमको ग्रॉस टोटल इनकम के बाद डिडक्शन मिलेगी। क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है compute the total income of Mister Y for the assessment year twenty three twenty four assuming that he has not opted to pay tax under section one one five B S C. मतलब वन वन फाइव बी एस सी का जो है हमको अल्टरनेटिव टैक्स ऑप्शन में जाना नहीं है और सीधा हमको टोटल इनकम निकालना है। अब यहाँ एक और पॉइंट मैं डिस्कस करना चाहूंगा, अगर इस क्वेश्चन में टैक्स निकालने भी आता तो हम टैक्स जरूर निकालते और जो टीडीएस कट चुका है वो टीडीएस माइनस करके टैक्स पेबल निकालते। तो फ्रेंड्स यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा, इस क्वेश्चन में बारीकियों से समझ में आ गया होगा। आप इस क्वेश्चन को अगर आपको यहाँ तक लगता है कि आप क्वेश्चन मेरे से बन जाएगा तो ज़रूर इसको खुद से बनाइए और उसके बाद बनाने के बाद फिर आंसर मैच कीजिए, आपका आंसर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। और अगर आपको लगता है कि नहीं भी आंसर नहीं आ पा रहा है तो इसके बाद का वीडियो या फिर कमेंट में आप इसके सॉल्यूशन को देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब इस क्वेश्चन को अपन बनाना शुरू करते हैं। This is question number nine. Exam में ध्यान रखिए, जब भी आप क्वेश्चन बनाते हैं तो जो क्वेश्चन बना रहे हैं, जब क्वेश्चन शुरू करते हैं तो फ्रेश पेज से शुरू कीजिए और वहाँ पर प्रॉपरली मार्जिन के पहले क्वेश्चन लिखिए, सॉल्यूशन क्वेश्चन नंबर नाइन का सॉल्यूशन ऐसा लिखिए। कई लोग बस कैजुअल बनाने लग जाते हैं। अब देखिए कभी भी हेडिंग कैसे डालना चाहिए, क्या पूछा गया question, computation of total income. तीन इन्फॉर्मेशन ऊपर हेडिंग में आनी चाहिए, computation of total income of mister so and so for the assessment year. तीन इन्फॉर्मेशन लिखते हैं, computation of अब जिनको कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है मेरे साथ आराम से बनाइए, बिलीव मी, आप पाँच से छह क्वेश्चन भी साथ-साथ बनाएंगे तो अगले क्वेश्चन में आपका कॉन्फिडेंस धीरे-धीरे बढ़ जाएगा। थोड़ा सा पेशेंस से आप बनाइए। कंप्यूटेशन ऑफ टोटल इनकम ऑफ, अब देखिए क्वेश्चन में नाम क्या है एसएससी का, mister Y, mister Y for the assessment year 23-24। कभी भी आप क्वेश्चन जब बनाते हैं तो उसका फॉर्मेट जनरली इनकम टैक्स में टू कॉलम अमाउंट बनाइए, जो इंटरनल वर्किंग है वो इनर कॉलम में दिखाइए, फाइनल वर्किंग बाहर निकालिए। जब टोटल इनकम का क्वेश्चन बनाते हैं तो आप किसी हेड का कैलकुलेशन जो है इनर कॉलम में कर लीजिए, final amount taxable income from that head आती है उसको बाहर निकालिए और ऐसे पूरे हेड्स का टोटल कीजिए। ये बेस्ट तरीका होता है। तो ये देखिए मैं ड्रॉ करता हूँ यहाँ पर, ये दो कॉलम हो गया हमारा। और थोड़ा सा आप शुरू से ही प्रैक्टिस रखिए, स्केल से लाइन ड्रॉ कीजिए। कई लोग बहुत कैजुअल लेते हैं, प्रेजेंटेशन से थोड़ा एग्जाम में फ़र्क पड़ता है, और आप अचानक से एग्जाम में कोशिश करेंगे आपकी प्रैक्टिस नहीं रहेगी तो नहीं कर पाएंगे। तो देखिए पहला कॉलम एक्चुअली में जो होता है पर्टिकुलर्स ऑफ इनकम या पर्टिकुलर्स का होता है, दोनों कॉलम में रुपीस लिखिए आप, ठीक है। और अब हम यहाँ पर पहला हेड हमारा profit and gains of business profession, तो income under the head business और प्रोफेशन, ठीक है। नेट प्रॉफिट एज पर लिया गया है आपका कितना दिया हुआ है देखिए ग्यारह लाख बीस हज़ार। तो अब इसको कैलकुलेशन शुरू करते हैं अपन। एग्जाम में कोई भी कलर, मैं आपको भले प्रेजेंटेशन के लिए दिखा रहा हूँ, एग्जाम में केवल ब्लैक पेन से ही लिखना है, अंडरलाइन भी उसी से करना, ध्यान रखिए आप लोग। Net profit, net profit as per profit and loss account, question में दिया इलेवन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। मैं इनर कॉलम में इसको लिखता हूं ताकि हम इसकी पूरी फाइनल वर्किंग को बाहर के कॉलम में निकालें और अदर हेड्स की इनकम को भी जोड़ें। बेस्ट तरीका ये होता है कि अगर अदर हेड की इनकम आपको साइड बाय साइड दिखती है तो साथ साथ थोड़ी, अगर आपके थोड़ा प्रैक्टिस हो गई है तो अगर जगह छोड़ के अदर हेड को भी साथ साथ लिखते जाइए आप। नेट प्रॉफिट हो गया। उसके बाद देखिए अगला पॉइंट मेरे को दिखता है point number two, income from जो प्रॉफिट में क्रेडिटेड है। तो एक साथ जब आप काम करें तो गलती नहीं होगी। मेरे को मालूम है कि नीचे की तीन इनकम मैं डिस्कस कर लिया हूँ कि वो पीजीबीपी हेड की नहीं है, तो पीजीबीपी मतलब बिजनेस इनकम की नहीं, तो यहाँ पर एड बैक करूंगा और सीधा कहाँ लेके चले जाऊंगा आईओएस में। एक साथ करिए इस काम को। तो add income from UTI, इनकम फ्रॉम यूटीआई जो कि है बाईस हज़ार रुपये, ठीक है। मैं इसको ऐसा भी शो कर सकता हूँ, बाईस हज़ार रुपये। दूसरा है इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर। फ्रेंड्स ध्यान रखिए, ये इस लेक्चर को आप, आ, साथ-साथ बनाना है आपको, केवल वीडियो देखना नहीं है। ये प्रैक्टिस क्लास मैंने दिया ही इसलिए आपको ताकि आप साथ-साथ बनाएं, ठीक है। ग्रॉस लिया जाता है, कभी भी टीडीएस के बाद वाली नेट अमाउंट नहीं ली जाती। ग्रॉस का मतलब बिफोर टीडीएस, क्योंकि टीडीएस के अमाउंट मैंने बताया आपको, बाद में टैक्स के बाद क्लेम किया जाता है। Winning income, winning from lottery, ये हॉर्स रेस है यहाँ पर, विनिंग फ्रॉम हॉर्स रेस यहाँ पर है फिफ्टीन थाउजेंड, ठीक है। अब क्योंकि यहाँ पर एड बैक हो गई या किसी और हेड में चार्जेबल है, तो मैं थोड़ा सा यहाँ पर स्पेस अपने एक इमेजिनेशन से या थोड़ा सा आइडिया से ज़्यादा छोड़कर अदर सोर्सेज का हेड बना देता हूँ मैं, इनकम फ्रॉम। एक और तरीका मैं आपको बताऊंगा अगर आपको कभी कंफ्यूजन है ऐसा, अदर सोर्सेस कभी भी ध्यान दी-, ध्यान कीजिएगा, इनकम टैक्स में फॉर्मेट से कभी मत डरना, क्योंकि कोई इनकम टैक्स एक्ट में इस टोटल इनकम को निकालने का कोई फॉर्मेट नहीं है। प्रेजेंटेशन बढ़िया होना चाहिए। अब आपको अगर लगता है कि नहीं भाई ये गैप मेरे पास कम होगा ज़्यादा होगा मैं नहीं समझ पा रहा हूँ, आप कुछ मत कीजिए, टोटल इनकम के जो पूरा क्वेश्चन के बाहर एक वर्किंग नोट का कॉलम ड्रॉ कर लीजिए और वहां लिख दीजिए computation of income from other sources, और वहां डालते जाइए। और फिर मेन पॉइंट पर जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो यहाँ पर इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज लिखिए, नोट रेफरेंस नोट नंबर डालिए और एक साथ फिगर बाहर निकाल दीजिए, ये भी चलता है, कोई दिक्कत नहीं है। इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में तीनों लिख देते हैं। पहला income from UTI, inner column में लेके बाहर निकालेंगे बाईस हजार रुपये, एंड दूसरा है interest on debenture, on debenture seventeen thousand five hundred, और फिर है winning income, winning from horses, complete लिखिएगा इसको फिफ्टीन थाउजेंड। अब मैं इसको क्लोज नहीं करना चाहता क्योंकि आगे क्वेश्चन में और मेरे को मिल सकता है अदर सोर्सेज, Point number 3, it was found that some stock were omitted, तो इसको हमने डिसाइड कर लिया है। तो यहाँ पर जो ओपनिंग स्टॉक है वो अगर ओपनिंग स्टॉक अगर हट गया पी एंड एल बनाते समय तो आपका प्रॉफिट ज़्यादा स्टेटेड है, ओवर स्टेटेड हो गया ना प्रॉफिट। ओपनिंग स्टॉक आप थोड़ा एक पी एंड एल अकाउंट इमेजिन कीजिए माइंड में, और अगर ओपनिंग स्टॉक आपका गायब कर दूं मैं तो प्रॉफिट तो बढ़ जाएगा ना, क्योंकि क्रेडिट माइनस डेबिट करते हैं अपन, और ओपनिंग स्टॉक पी एंड एल के डेबिट में रहता है, ट्रेडिंग पी एंड एल के। तो ओपनिंग स्टॉक यहाँ पर आठ हज़ार रुपये कम है, इसका मतलब मेरा प्रॉफिट क्या हो गया होगा, प्रॉफिट जो है वो बढ़ गया होगा, तो मेरे को लेस करना है, तो less opening stock, less opening stock omitted. ज़्यादातर वर्ड्स क्वेश्चन से उठाइए आप, तो यहाँ पर लेस कर देते हैं, इट विल बी 8000। अब देखिए क्लोजिंग स्टॉक बारह हज़ार रुपये अगर आपका नहीं लिखा हुआ है पी एंड एल अकाउंट में तो उससे आपका नेट प्रॉफिट कम हो गया होगा, तो फिर बढ़ा दीजिए, ऐड क्लोजिंग स्टॉक ओमिटेड, तो ये हो जाएगा ऐड, इट विल बी 12,000। ठीक है, आगे 1000 जो चार हज़ार रुपये, फोर्थ पॉइंट पे हमने डिसाइड किया था कि जो नोटिफाइड इंस्टीट्यूशन को जो सेक्शन 35 के अंतर्गत दिया गया, तो साइंटिफिक रिसर्च इंस्टीट्यूशन को आप दे सकते हैं पैसा, वो अलाउेबल है और इन्होंने डेबिट किया है तो कोई इसमें चेंजेस नहीं करना है। सैलरी में बीस हज़ार रुपये जो ब्रदर को पेमेंट किया है उसमें 2500 अनरीजनेबल है, तो इसको जरूर हम एड बैक करेंगे। एड अनरीजनेबल, वर्ड क्या यूज किया उसने देखिए, अनरीजनेबल, अनरीजनेबल पेमेंट टू ब्रदर। ठीक है, अब इसको आप डिसअलाउ कर रहे हो, एड बैक कर रहे हो, क्यों कर रहे हो? सेक्शन 40, अगर सेक्शन याद जरूर लिखिए, नहीं तो कोई जरूरी नहीं है, 2 के अंतर्गत। और इसका जरूर एक नोट इंस्टीट्यूट एक्सपेक्ट करती है कि भाई इसको आप एड बैक कर रहे हो 2500 रुपये, तो आपको इसमें नोट में क्या लिखना है, आपको नोट में लिखना है कि एज पर सेक्शन 48(2 the payment to the relative and specified person if unreasonable then it unreasonable amount will be disallowed, मतलब एड बैक कर दिया जाएगा। तो ये आप लिखिएगा अपने वर्डिंग में। देन आगे बढ़ते हैं, एडवर्टाइजमेंट का मैंने बता दिया, क्योंकि अगर आप कस्टमर को एडवर्टाइजमेंट के लिए गिफ्ट दे रहे हो तो नेचुरली वो जो गिफ्ट है वो बिजनेस एक्सपेंडिचर है, तो सेक्शन 37 में अलाउ होगा। तो ये एडवर्टाइजमेंट, एडवर्टाइजमेंट का एक्सपेंस का आप कोई यहाँ ट्रीटमेंट नहीं कर रहे हो, लेकिन नोट लिखना चाहिए कि एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंसेस में जो 15 गिफ्ट पैक है, जो 15,000 रुपए के गिफ्ट दिए, जो इंपॉर्टेंट कस्टमर को दिए हैं, तो it will be an business expenditure and it will be allowed under section 37। Section याद नहीं है तो it will be allowed under PGBP because it is business expenditure. ये नोट आना चाहिए, ठीक है। जो ओरली मैं नोट बना रहा हूँ आप लिखिए, हाँ, वीडियो को पॉज करके लिखिए, नीचे नोट लिखना है आपको, यहाँ कोई ट्रीटमेंट नहीं होगा। Total expense on the car, तो ये हमारा ट्रीटमेंट हो गया। कार एक्सपेंस में 1/4 जो है पर्सनल पर्पस के लिए है, तो उसको भी एड बैक करेंगे अपन। कार एक्सपेंस और उसमें ब्रैकेट में लिख लेते हैं पर्सनल यूज, पर्सनल यूज कितना यूज है 1/4, तो भैया 78,000 में डिवाइडेड बाई 4, 1/4, 78,000 डिवाइड बाई 4, तो ये हो गया आपका 19,500 वुड बी डिसअलाउड। आगे बढ़ते हैं, यहां पर मेरे को दिखता है मिसलिनियस एक्सपेंडिचर में 30,000 रुपए जो है वो पेमेंट किया है। जनरली हमको पता रहता है सेक्शन फोर्टी ए थ्री के अंतर्गत, फोर्टी ए थ्री उसके अंतर्गत 10,000 से ऊपर का पेमेंट अगर एक दिन में एक पर्सन को आपने otherwise then through prescribe mode कर दिया, प्रिस्क्राइब मोड अकाउंट पे ही चेक है, अकाउंट पे ही डीडीए है, आरटीजी से एनईएफटी है, जो भी है, तो आपका वो एक्सपेंस डिसअलाउ हो जाता है पूरा। लेकिन ट्रांसपोर्टर्स को जब हम पेमेंट करते हैं तो ये लिमिट 35,000 की है, तो यहाँ पर तो 30,000 पेमेंट हुआ, तो यहाँ कोई ट्रीटमेंट नहीं करने वाले आप। लेकिन नोट लिखना है, क्या लिखेंगे नोट, ध्यान से सुनिए। नोट लिखना है कि as per section forty A three payment in cash, payment in cash मत लिखना, payment more than ten thousand, more than 10,000 to specific to, uh, more than 10,000 without prescribed mode will be disallowed, but this limit is 35,000 for payment to the transporter, and in this question transporter's payment is there, therefore the it is not more than 35,000, hence forty A three, forty A three कैसे लिखा था समझ में आ रहा है? ये देखिए मैं साइड में लिखा होता था 40 कैपिटल ए थ्री, ऐसा आप एक बार अपने नोट्स को जाके देखिए, तो फोर्टी ए थ्री में ये डिसअलाउ नहीं होगा, मतलब फोर्टी ए थ्री अट्रैक्ट नहीं होगा। ये नोट लिखना है आपको, वीडियो पॉज करके अभी लिखिए, मेरे साथ Practice करना है, बोलना मत, वाउचिंग नहीं करना है। अगर आपको कॉन्फिडेंस अगर इस, अ, टोटल इनकम के क्वेश्चन में हो चुका है तो आप तो मेरा वीडियो पहले ही बंद कर चुके हैं, लेकिन यहाँ तक आए हैं इसका मतलब मेरे साथ Practice करना है आपको। कम से कम 5 से 7 क्वेश्चन Practice कीजिए, धीरे धीरे आपका रिवीजन कॉन्फिडेंस अपने आप होगा। चलिए ठीक है, तो ये नोट आपको लिखना है। उसके बाद डेप्रिसिएशन के बारे में बिल्कुल ठीक है, depreciation add, depreciation as per बुक्स ऑफ अकाउंट या profit and loss, loss account 55,000 है, इसको ऐड कर दीजिए भैया, क्योंकि ये अलाउ नहीं होता, इनकम टैक्स का अलाउ होता है। Less depreciation as per IT rule, actual depreciation में रूल्स में रेट दिए हुए हैं, तो 50,000 आपका माइनस हो जाएगा, ठीक है। एंड ड्राइंग 10,000 रुपये, इसका कोई ट्रीटमेंट नहीं होगा क्योंकि कोई बिजनेस एक्सपेंडिचर है नहीं। इन्वेस्टमेंट जो एट्टी सी एन एस सी की है 15,000 रुपये, इसमें एट्टी सी की डिडक्शन मिलेगी जो कि जी टी आई के बाद। ये देखिए यहाँ पर आप जी टी आई निकालने वाले हैं, अगर ये ग्रॉस टोटल इनकम आप निकालेंगे तो इसके बाद लेस डिडक्शन अंडर सेक्शन, जितनी चीज़ आप साइमल्टेनियस लिखेंगे आपके भूल हो जाने की संभावना कम होती जाएगी, जो कि है 15,000 रुपये, और तो कुछ है नहीं यहाँ पर। अब इसको आप टोटल करके देखिए, और इसके बाद फ्रेंड्स, अच्छा ए, एक इसमें एक चीज़ थोड़ा ध्यान रखिए, मैं यहाँ पर ये इनकम जो जुड़ी हुई है ऐड नहीं होगी, ये लेस होगी क्योंकि इनकम में जुड़ी हुई है ये, तो इसको लेस करेंगे और इधर ऐड करेंगे, तो it will be less less, क्योंकि प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट में मतलब इनकम में जुड़ी हुई है, इसलिए इसको हमको लेस करना है। एंड देन इसमें एक पॉइंट और आता है कि जो ड्राइंग है, अगर ऊपर अपना नेट प्रॉफिट है तो जितने नीचे फिगर है सब नेट प्रॉफिट में अगर ले लिए गए हैं, इसका मतलब यह है कि ड्राइंग भी उन्होंने पी एंड एल अकाउंट में ले लिया गया होगा, जबकि वो अलाउेबल नहीं है। तो इसके लिए नोट जरूर लिख देना कि भाई हम ये मान रहे हैं, क्योंकि क्लियर कट नहीं लिखा पी एंड एल अकाउंट में लिखा, लेकिन ऊपर का नेट प्रॉफिट नीचे वाले पूरे पॉइंट्स को एडजस्ट करने के बाद ही हम ऐसा मानते हैं, तो इसमें हम एडबैक कर देंगे ड्राइंग। हम ये मान रहे हैं, ध्यान रखिएगा कि पूरे point profit and loss account के डेबिट में डाल दिए उन्होंने, तो ड्राइंग को अगर डेबिट कर दिया तो ये अलाउ नहीं होगा, तो ये भी एड बैक कर दीजिए दस हज़ार रुपये। और आप अगर इन्वेस्टमेंट को भी है, ये भी कोई एक्सपेंस तो है नहीं, इसमें आपको मिलेगा एटी सी की रिडक्शन जो मैंने अभी माइनस की है, इसको भी एड बैक कर लीजिए पंद्रह हज़ार। अब आप पूरा पीजीपीपी इनकम निकालिए कितनी आ रही देखिए। नाउ इसको जब मैं एड बैक और एडजस्ट करता हूँ तो ये फाइनल अमाउंट आएगी आपकी eleven lakh twenty one thousand five hundred. और अदर सोर्सेज की जो इनकम है उसका अगर हम टोटल करते हैं तो ये आ जाएगा, ये आ जाएगा फिफ्टी फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड। और इन दोनों को जोड़ देते हैं तो ये आ जाएगा ग्रॉस टोटल इनकम eleven lakh seventy six thousand, जिसमें हम एट्टी सी की रिडक्शन पंद्रह हज़ार अगर माइनस करते हैं तो ये हमारा आ जाएगा eleven lakh sixty one thousand, eleven lakh sixty one thousand total income.
Okay friends, I hope कि इस वीडियो से आपका थोड़ा सा क्वेश्चन बनाने का कॉन्फिडेंस बढ़ा होगा। ध्यान रखिएगा जितना ओरली मैं नोट्स लिखाया हूँ इस क्वेश्चन के नीचे नोट नंबर 1 2 अपनी वर्डिंग में आपको लिखना है। सेक्शन याद है तो सेक्शन के साथ लिखना है, सेक्शन याद नहीं है तो वैसे ही लिखना है। लेकिन मैं आपको पीजीपी पैट में बता देता हूँ, डिसअलाउ करने वाले जो सेक्शन है तीन, सेक्शन 40, एक सेक्शन 40 कैपिटल ए और एक 43 बी, ये तीन सेक्शन जो है वो आपको याद रहने चाहिए, इससे काफ़ी आपका इंप्रेशन पड़ेगा। ओके फ्रेंड्स, थैंक यू। आप बताइएगा कमेंट में कि आपको ये, अ, सपोर्टिंग क्लास, Practice क्लास कैसे लगी, और अगर आप, आ, और आपको लगता है कि आगे और भी ऐसे वीडियो मैं इसमें दूँ तो आप ज़रूर लाइक कीजिए ताकि हमको समझ में आए कि हमको कैसे वीडियोज़ आपको बनाने हैं। Thank you.